रियल इंसिडेंट से inspired film the UP files, इसका ट्रेलर सामने आया है दोस्तों। चलिए बात करते हैं कि कैसा है ये ट्रेलर एंड uh, क्या कुछ हमें फिल्म में देखने को मिलेगा। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों सबसे पहले तो जो एक एक लाइन है ना जो हम ट्रेलर में देख रहे हैं वो बहुत ही खूबसूरत है। जिस तरीके से वो बोली भी गई है और जिस तरीके से वो लिखी भी गई है ये काबिले तारीफ है। शुरुआत ही कुछ इस तरीके से हो रही है, ना गीता से ना कुरान से, ये देश चलेगा केवल संविधान से। जी हाँ, तो यहाँ पे फिलहाल दोस्तों यूपी की कुछ झलकियां आपको देखने को मिलेगी कि किस तरीके से जो सीएम है फिलहाल जो मूवी में किरदार निभा रहे हैं मनोज जोशी जी, वो सीएम के किरदार में है दोस्तों। और फिलहाल उनके किरदार का नाम है अभय सिंह ईश्वर। जी हाँ, वो जब सीएम की शपथ लेते हैं तो कितनी सारी चुनौतियां उनके आगे आती है, किस तरीके से वो गुंडा राज खत्म करते हैं यूपी से और किस तरीके के इंसिडेंट्स होते हैं उनके कार्यकाल में और उस पर वो किस तरीके से विचार करते हैं, किस तरीके से एक्शन लेते हैं, वो सारी चीजें, वो सारी झलक आपको देखने को मिलेगी। मतलब एक किस्म से आप समझ लीजिए कि यूपी की एक झलक आपको देखने को मिलेगी। ऐसा नहीं है कि ये किसी की बायोपिक है, ये बायोपिक नहीं है, बस कुछ रियल इंसिडेंट से ये मूवी इंस्पायर रहने वाली है। आपको कुछ ऐसा भी मतलब चीजें रिलेटेबल लगेंगी कि आपने वो पहले देख रखा है या सुन रखा है खबरों में, और वो थोड़ी बहुत झलक आपको इस मूवी में देखने को मिल जाए। लेकिन बहुत ही खूबसूरती से दोस्तों ये फिल्म बनाई गई है। साथ ही साथ बात करें अगर मनोज जोशी की तो बहुत ही खूबसूरती से उन्होंने अपना किरदार निभाया है, सीएम के किरदार में वो है। और सबसे बड़ी चीज यहाँ पे एक डायलॉग आता है, बाबा साहब अंबेडकर साहब की संविधान की कदर ना एक इंच इधर ना एक इंच उधर। बहुत ही खूबसूरत लाइनें हैं, अगर आप ट्रेलर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। हालांकि बड़ा ही मतलब ऐसा नहीं है कि आपको कोई कॉमेडी इसमें देखने को मिलेगी, बहुत सीरियस माहौल रहने वाला है इस फिल्म के दौरान। और ये ट्रेलर दोस्तों कहीं ना कहीं मतलब थोड़ा सा गूज बम्प्स देने वाला भी है, क्योंकि कुछ सीन ऐसे हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि आए दिन हम खबरों में भी सुनते रहते हैं। तो कहीं ना कहीं आपको आ, जो है थोड़ा सा आप इमोशनल भी होंगे जरूर इस फिल्म को देखते हुए। एंड नो डाउट डायरेक्टर साहब ने बहुत ज्यादा मेहनत की है दोस्तों, और जो एक्टर्स हैं उन्होंने बहुत प्यारे तरीके से अपने अपने किरदार निभाए हैं। यहाँ पर जो पुलिस ऑफिसर के किरदार में नजर आ रही हैं मंजरी, उन्होंने भी बहुत खूबसूरती से अपना किरदार पकड़ा है, एकदम गुस्सैल पुलिस वाली वो नजर आ रही हैं। तो दोस्तों मूवी बहुत ही खूबसूरत रहने वाली और बहुत जल्द हमारे सामने होगी। लेकिन ट्रेलर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।